नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार। पूर्व प्रधानमंत्री भारत रत्न श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती पर सादर नमन। प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ने रविवार को साल के अंतिम मन की बात कार्यक्रम में साल भर की उपलब्धियों को बताया। उन्होंने कहा कि देश ने अपनी आज़ादी के 75 साल पूरे किए। 2022 ने नई रफ्तार पकड़ी, सभी देशवासियों ने एक से बढ़कर एक काम किया। उन्होंने पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती पर श्रद्धांजलि दी। पीएम मोदी ने कहा कि चीन में कोरोना से हर दिन हजारों मौतें हो रही हैं। पीएम ने लोगों से महामारी से बचने के लिए सावधानी बरतने की अपील की है। उन्होंने कहा है कि हम सभी को मास्क और सैनिटाइजेशन का ज़्यादा ध्यान रखना है। हम सावधान रहेंगे तो सुरक्षित भी रहेंगे। मध्य प्रदेश पश्चिम क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी नए वर्ष 2023 में व्हाट्सएप पर भी बिजली बिल जारी करेगी। मध्य प्रदेश पश्चिम क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी इंदौर के एमडी अमित तोमर ने बताया कि जनवरी से इंदौर शहर व अन्य इलाकों के उपभोक्ताओं को व्हाट्सएप पर भी बिजली के बिल दिखाई देने लगेंगे। उपभोक्ता बिल का पूरा पेज, पिछले लेन देन, बिल पेमेंट लिंक आदि व्हाट्सएप पर देख सकेगा। राज्य सरकार ने आबकारी विभाग के अंतर्गत आबकारी आरक्षक के पदों पर बढ़ोतरी की है। पहले 200 पदों पर भर्ती निकाली थी, जिसे बढ़ाकर अब चार सौ बासठ कर दी है। इसके अलावा आवेदन करने की लास्ट डेट भी बढ़ा दी गई है। पहले अप्लाई करने की अंतिम तिथि 24 दिसंबर 2022 थी, जिसे बढ़ाकर 29 दिसंबर कर दिया गया है। भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव Kailash Vijayvargiya ने मीडिया विभाग के संभाग स्तरीय प्रशिक्षण में कहा कि आज अलग अलग कारणों से पूरी दुनिया में आर्थिक मंदी के हालात हैं, लेकिन भारत में प्रधानमंत्री Narendra Modi जी के नेतृत्व में ऐसा अर्थचक्र चल रहा है कि हमारी आर्थिक व्यवस्था पूरी तरह मजबूत है। यही बात हमें सोशल मीडिया और इसके माध्यम से आम आदमी तक पहुंचाना है। मध्य प्रदेश के रीवा में गर्लफ्रेंड को बेरहमी से पीट पीट कर बेहोश करने वाले आरोपी के घर को राजस्व टीम ने जेसीबी से ढहा दिया। पुलिस ने आरोपी को उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर से गिरफ्तार कर लिया। वहीं महिला संबंधी अपराध में लापरवाही बरतने पर मऊगंज थाना प्रभारी श्वेता मौर्य को भी सस्पेंड कर दिया है। Actress Tunisha Sharma suicide case में रविवार को को स्टार शीजान मोहम्मद खान को कोर्ट ने चार दिन के पुलिस रिमांड पर भेज दिया। शनिवार को खुदकुशी के कुछ ही घंटे के बाद तुनिशा की मां की शिकायत पर शीजान को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था। रविवार को उसे वसई कोर्ट में पेश किया गया, जहां से उसे पुलिस रिमांड पर भेज दिया गया।
बागेश्वर सरकार ने 300 लोगों को सनातनी बनाया। दमोह में रविवार को रामकथा में शामिल होने आए इन लोगों ने हिंदू धर्म को पुनः अपना लिया है। इन्होंने बताया कि ये किस तरह धर्म परिवर्तन कर ईसाई बने थे। बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर धीरेन्द्र शास्त्री ने सुबह कृष्णा हाइट्स में सैकड़ों भक्त से मुलाकात की। इनमें महिला, पुरुष, बच्चे सभी शामिल थे। बागेश्वर सरकार ने सभी लोगों को शपथ दिलाई कि वे अब कभी अपना धर्म नहीं छोड़ेंगे। उन्होंने सभी धर्म वापसी करने वालों को आशीर्वाद दिया। मध्य प्रदेश में बीते 48 घंटे से हल्की ठंडक बढ़ गई है। हिमालय में बर्फबारी और उत्तरी हवाएँ चलने से प्रदेश में दिन और रात के तापमान नीचे आने से पहली बार ठंड का एहसास हुआ है। अगले तीन दिन बाद तापमान में कुछ बढ़ोतरी होगी। 30 दिसंबर के आसपास बादल छा सकते हैं। मौसम वैज्ञानिक की माने तो 31 दिसंबर पर इस बार मौसम सुहाना रहेगा। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।